हेलो फ्रेंड्स वेलकम टूस फलता मुंतर दोसों आज सुबह की करेंट अफेर की क्लास में आप सभी लोगों का बहुत बहुत सवागत है और जिसमें की हम लोग डेली के सभी इंपॉर्टन कोशन को एक साथ व्याख्या के साथ कवर करते हैं तो दोसों आज डेट है 27 मार्च आज की क्लास में आपको मिलेंगे 27 मार्च 2020 से सम्मंदि सभी इंपॉर्टन कोशन एक एक कोशन को देखिएगा समझिएगा और याद करते रहेगा बहुत ही इंपॉर्टन कोशन है जरूर आपके आगामी एक्जाम्स में पूछे जाएंगे फेर के कोशन्स आपको मिलेंगे और क्लास के एंड में आपसे कोशन पूछा जाएगा जिसका अंसर आपको कमेंड बॉक्स में करना होगा और पुराने कोशन का अंसर आपको आज की क्लास में बताये जाएगा तो चलिए शुरू करते देखते हैं पहले कोशन से पहला कोश तारीको 26 मार्च को संपन हो चुका है और इसकी अध्यक्षिता इन में से किस देश ने की ये आपको बताना है किस ने की तो आपके सामने चारो आप्सन दिये गए हैं और इस बार जो सिखर सम्मेलन हुआ G20 देशों का उसकी अध्यक्षिता कि ये सलमान बिन अब्दुल अज 17 पर आधारीतिय सिखर सम्मेलन रखा गया था प्रधान मंत्री जी के आवान पर इसका आयोजन किया गया था नरेंद्र मोदी जी के याद रखिएगा चलिए बढ़ते हैं सेकेंड नंबर कोश्चन पर हाल ही में बित मंत्री ने आयकर से सम्मंदित समय की सीमा को बढ़ा कर कितना कर दिया है तो दोस्तों आयकर से सम्मंदित जितने भी काम होते थे चाहें वो आपका जो पैन कार्ड से आधार कार्ड अटेच करने का हो या फिर सीमा जो आयकर रिटर्न है वो भरने की डेट हो लाश डेट को बढ़ा दी गया और अब इसको कितना कर दिया गया चार से आंसर जरूर करते रही है प्रते कोश्चन का तो इसका भी दुस्व्ट आपका D नंबर आपशन सही हो जाएगा 30 जून 2020 ये इसका समय सीमा बढ़ा कर दी गई है प्रतेक आयकर से समन्दित इंकम टेक्से सम्बंदित काम की सीमा जो की 31 मार्च होती थी उसे बढ़ा करके 30 जून कर दिया गया है तो इसका आपका डी नंबर आप्सन बिल्कुल सही हो जाएगा आगे बढ़ते हैं थर्ड नंबर कोशन पर किस संस्थान ने हाल ही में अपने रोगियों के लिए टेली प संक्रमित नहीं है अलग मरीजों के लिए टेली परामर सुविधा का एलान किया है यह टेली परामर सुविधा जो लागू की गई है यह एमस में लागू की गई है इसका आपका ए नंबर आप्सन बिल्कुल सही हो जाएगा एमस अंस्थान में हाली में अपने रोगियों के ले टेली परामर सुविधा का एलान कर दिया है तो इसका आपका थर्ड नंबर कोश्चन का ए आप्सन सही हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं फोर्थ नंबर कोश्चन पर कोश्चन दिया गया किस राज ने कोविड नाइंटीन महा लौक्ठाम के लिए मो जीवन योजना की सुरुआत की है दोस्तों योजना का नाम याद रखेगा पहले मो जीवन योजना है कोविड नैंटीन महा मारी की रोजधाम के लिए जैसे कि आप देख रहे हुए प्रतेक राजी में पूरे किंद्र सरकार राज देश सब के माध्यम से कोई ना कोई आयोजन या फिर किसी ना किसी रूप में महामारी को रोकने के लिए आपको घर में लॉकडाउन किया गया है इसी सीरीज को इसी कारकरम को आगे भढ़ाते हुए ए ये लॉंच की गई उडिशा में कहाँ पर इसका आपका बी नंबर आप्सन सही हो जाएगा नवीन पटनायक जी जो की होगा के मुख्य मंत्री है इनके द्वारा इस योजना का एलान किया गया मो जीवन योजना के इंतरेट प्रतेक जो भी व्यक्ति घर में रहते हैं उड निकले आप लोग इस्थि देख रहे हैं पूरे विश्व की समय क्या इस्थि बनी हुई है इटली के बाद इस्पेन के भी हाल बहुत ही खराब हो चुकी है और यह इस्थि सबसे जो बहुत अच्छे च्छे देश ते जो सुविधा संपन देश थे उन देशों की इस्थि बनी हुई है इसी वज़े से सरकार बहुत ही बहुत जादा तेजी से आप सब को घरों में बंद रहने के लिए बहुत निवेदन भी कर रहे हैं इसके लावा लाठी चार्ज वगएरा भी करना पड़ रहा है क्योंकि काफी लोग जो है वो मानते नहीं है तो उम्मीद करते है तो दोस्तों यह एक AI बॉट क्लारा है जो की प्रमुक रूप से कोविड-19 से संबंदित जानकारी परदान करेगा उसी से संबंदित है कि चैट बॉट AI आर्टिफिसियल इंटेलिजेंस पर आधारित बॉट है तो इस बॉट का जो माइक्रोसाफ्ट कंपनी है इसने अम और उपसन दोस्तों बिल्कुल सही हो जाएगा फाइब नमबर कोशच्ट का याद हो गया चली बढ़ते हैं सिक्स नमबर कोश्ट पर रहाल ही में बित मंत्री ने कितनी धनराशी का आर्थिक सहता पैकेज की घोशना की है दोस्तों हाली में बित मंत्री के द्वारा जो आपका राहत देने के लिए जनता को राहत देने के लिए आर्थिक पैकेज लॉंच किया जो कि प्रमुक रूप से मान निधिक वालों को रुपए दिया जाएगा इसके लाबा अन्य ओजना के इंतरगत गेहूं चावल फ्री दिया जाएगा और जो जंदन वाले उनको पांच सो रुपए खाते में दिया जाएगा अन्य भी बहुत सी ओजनाएं लाँच की गई हैं ये सभी ओजनाएं इन एक्सन दा प्रिजनर्स हू नेवर केम बैक किस ने लिखी बहुत अच्छी बुख है बहुत अच्छी बुख लिए करें क्योंकि सैनिकों पर आधारित है और ऐसे सैनिकों पर आधारित है जो कि युद्ध के दोरान कहीं ना कहीं गायब हो गएं कहीं ना कहीं चले गए जो दुबारा लोट कर नहीं आ पाया ऐसे सैनिकों से बातचीत करके ऐसे सैनिकों के बारे में जो विचार है उनको रख करके ये पुस्तक तयार की गई और इस पुस्तक को लेखक की बात करें तो दोस्तों ये लेखिका है और ये बहुत बड़ी पत्रकार है वरिष्ट पत्र चंदर सुता डोग्राईं के दौरह यह पुस्तक लिखी गई है जो कि सैनिकों पर आधारित है याद रखेगा इंपॉर्टेंट कोश्चन यही बनता है कि सैनिकों पर आधारित पुस्तक है याद करते हैं प्रत्य कोश्चन को सब कुछ आपको पूरी व्याक्या के साथ बता दिया दोस्तों कि मलेरिया की बीमारी की दबा है हाइड्रोक्सिल क्लोरोक्विन इस दबा के निर्यात पर रोक लगा दी यानि कि यह दबा विदेशों में अन इस्थानों पर नहीं भेजी जाएगी ऐसा किस देश ने किया और क्यों किया है तो सबसे पहले आंसर की बात कर यह दोस्तों कि हाइड्रोक्विन इस दबा बनाई जा सकती है उस पर परिच्छन चल रहे हैं कुछ ना कुछ मदद भी मिली है इसमें तो इसी कारण से दोस्तों हाइड्रोक्विन को निर्यात करने पर रोक लगा दिये ताकि अपने देश में दबा की कमी ना पड़े कह रहा है सब पर रोक लगा दी गई कि किसी भी रूप में दबा बाहर ना भेजी जाए तो इसका आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा अमेरिका भी काफी तेजी से कोविड नाइंटीन की दबा बनाने में लगा हुआ है और इसने भी लगवग दो तीन ऐसे सैंपल तयार किया है इसी दबाओं को ढूना है जो कि मलेरिया डेंगू के यूज में आती थी और इन पर परिक्षन किये जा रहे हैं अगला नाइन नंबर कोशन है हाल ही में किस राजने एसेंसियल सर्विसेज वालों के लिए ईपास जारी किया दोस्तों ईपास है इस वज़े से कोशन को पहले समझिएगा बैसे तो प्रतेक राजने पासिज जारी किये अपने नागरिकों के लिए अपने जो जरूरतमन सामान बेशते हैं उन्स सब के लिए लेकिन ईपास कहां पर जारी किये गए हैं अगर आप लों ने निउस कल की देखी होगी तो आपको जरूर पत अपने दुकानों को खोल सकते हैं लगा सकते हैं तो इसका आपका C number option बिलकुल सही हो जाएगा दोस्तों सोसल डिस्टेंसिंग जरूर मेंडे नखे जिनको किसी कारण बस बाहर भी जाना पड़ रहा है तो वो लोग सोसल डिस्टेंसिंग जरूर रखें लगबक डेर मीटर से दो मीटर की दूरी प्रतेग व्यक्ति से बनाये रहें और बाहरी व्यक्ति के संपर्क में बिलकुल भी नाये चाहें वो आपके किसी परिवारी जन से मिलकर आपसे मिलना है हो यानि कि आपको एक ये इस बात को जरूर ध्यान में रखना है बचत करनी है कि कि किसी भी बाहर 10 number question है किस राज ने खेलों को बढ़ावा देने के लिए माताओं के सहयोग से सामाजिक नवाचार की सुरुवात की है दूसरों एक राज ने अपने राज में खेलों को बढ़ावा देने के लिए जो बच्चे हैं उनकी मा के सहयोग से सामाजिक नवाचार को बढ़ाबा देने की सुरुवात की गई है ताकि बच्चे खेल में प्रोत्साहित हो और आगे निकल कर कुछ बढ़ा कर दिखाया ऐसा करने के वाला ये राज्य बनाए हरियाना इसका आपका बी नंबर आप्सन सही हो जाएगा बैसे भी हरियाना राज जो खेल के मामले में काफी अग्रसर है जितने भी अभी तक ओलंपिक में या किसी भी गेम्स में जितने भी मेडल बगएरा जीते गए जादा अंतर उनमें लगवक 60-50-60% सिर्फ और सिर्फ हरियाना राज से ही होते हैं तो याद रखेगा दूस्तों इसका आपका बी नहीं है उसमें हमने आपके सीटेट के 1000 प्रसनों की जो सीरी चल रही है उसके इंपॉर्टन कोश्चन कवर किये थे क्लास नंबर 14 थी और ऐसी ही आपकी सुपर्टेट बी यो की क्लासेज भी जल्द ही लाने वाले बस आप लोग पूरा सहयो करते रही है अपना सपोर्ट दिखाते रही है क्लासेज को अगर आपके मतलब की नहीं है तो कम से कम सेर करते रही है दोस्तों आपके लिए इतनी मेहनत से सभी क्लासेज तयार करते हैं और आप लोग नहीं देखते हैं तो थोड़ा मेहनत बेकार हो जाती इस वज़े से बार बार दोस्तों आप से कह रह 2024 में प्रतेक चार वर्स के अंतर में आपके गेम्स का आयोजन किया जाता है तो 2024 के जो ओलम्पिक गेम्स हैं इनका आयोजन कहां पर किया जाएगा IOC ने इसको लेकर जानकारी दी थी International Olympic Council ने इसको लेकर जानकारी दी थी कि इनका आयोजन फ्रांस में किया जाएगा A number option आपका बिल्कुल सही हो जाएगा फ्रांस में इन खेलों का आयोजन किया जाएगा याद रखेगा important question है और महतपूर्ण question भी है हालांकि 2020 के Olympic को एक वर्स के लिए स्थगित कर दिया गया इसके आद अगर इस्तिती सामान होती है तो इन खेलों को जारी रखा जाएगा अनिता 2020 के Olympic को रद कर दिया जाएगा भी हालांकि रद नहीं किये गए इस बात को ध्यान रखेगा महतपूर्ण question है 11 number question का आपका A option सही हो जाएगा अगला और अंतिम question है दोस्तों भरत और किस देश کی नौसेना रियूनियन हुरीप से पहली बार सैंडी गस्त का आयोजन किया तो दोस्तों भरत और एक अन्ने देश की नौसेना जो है जो नेवी की आर्मी है उसमें संयुक्त रूप से गस्त किये रियूनियन दूइप में यह रियूनियन आइलेंड है यहाँ पर पहली बार संयुक्त रूप में गस्त किये साथ में मिलकर गस्त किये और यह भी आपका D-Number option सही हो जाएगा फ्रांस देश के साथ मिलकर के भारत की नोसेना ने वहाँ पर गस्त की है तो इसका आपका D-Number option सही हो जाएगा आज के सभी questions complete हुए और आपको बता दें कि कल की class के answers काफी लोगों ने दिये और बहुत अच्छे से दिये थे पूरी व्याक्या के साथ दिये थे उन सभी का बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे और अगर आपने कल की class ना देखियो तो तुरन देखिएगा और comment box के answer जरूर पढ़िएगा उन्हें like करिएगा share करिएगा नहीं होंगे like करिएगा और उन पर comment करके अपने विचार जरूर रखिएगा तो दोस्वों आपका कल का प्रस्था आईए मैं International Monetary Fund इसका मुख्याले कहां पर इस्तित है तो इसको लेकर काफी लोगों ने बताया है प्रवीन तिवारी जी ने बताया कि इसका मुख्याले जो है वह वासिंग्टन डी सी में और इसकी स्थापना की गई थी 27 दिसंबर 1944 को और इसने भारत के आर्थिक इस्तिति को लेकर चिंता जिता यह बहुत बढ़िया प्रवीन जी इसका अनुराग पांडे जी का भी अंसर आया है और इन्हों ने भी इसके बारे में बताया है स्थापना दिवस्थ दोनों लोगों के अलग अलग है तो इसकी यह जब क्लियर हो जाएगा तो हम आपको बता देंगा उनिस सो चवालिस है या फिर पेंटालिस है पैसे जादांतर चवालिस ही बताया गया यूए सुकला जी ने भी इसका अंसर किया उन्हों नहीं भी बताई यह एक अंतर राष्ठी संस्था है इसके लाब मोहिश्री वास्तव जी का प्रांसू ठाकुर जी अनूप तिवारी जी का अंसर आया है इसके लाबा मीनाक्षी खंडेलवाल जी ने इसके एमडी भी वताई है इनका नाम है क्रिश्टिलीना लिगाड याद रखेगा इंपोर्टेंट है और चीफ इकनॉमिस्ट हैं गीता गोपिनाथ ये लोगों ने आंसर किये इसके लाबा राधा डांगर जी का अंसर आया तारकेशर जी का अंकित जी का हर्चना जी का प्रति